हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग अपना light का Refraction सेक्शन को आगे बढ़ाएंगे। आज हम लोग दोस्त Refraction पढ़ेंगे, Refraction में lense पढ़ेंगे। हम लोग पिछले वीडियो में Refraction का बेसिक कॉन्सेप्ट समझे थे, Refraction क्या होता है, कैसे होता है, क्यों होता है। अब हम लोग सीखेंगे Refraction lense में। तो एक चीज़ सबसे पहले समझना है कि lense में Refraction क्यों होता है। आपको बहुत अच्छे से पता होगा, Refraction होने के लिए दो मीडियम की ज़रूरत पड़ती है। जब तक दो मीडियम नहीं होगा Refraction नहीं होगा। अगर सेम ही मीडियम है, मान लेते हैं हवा है, light आई और चली गई, तो Refraction कहाँ हुआ? Refraction मतलब क्या? Bending of light. Light bend क्यों करती है? अरे भैया क्या हम आपको सिखाए थे, बेंड करने के लिए क्या चाहिए उसको? आप रास्ते में जाते हैं, आपकी गति को कम करने के लिए क्या चाहिए? भीड़ चाहिए, ट्रैफिक चाहिए, हर्डल्स चाहिए, तब ना आप रास्ता मोड़ेंगे, इधर उधर करेंगे, ताकि हमको जल्दी भागना है। ठीक वही जल्दी भागने के लिए light को भी तो सीधा चाहिए रास्ता, कि हमको भैया जैसे आए वैसे जाने दो, अगर रास्ते में भीड़ मिल गई तो वो भी बैंड करेगा। तो light को बेंड करने के लिए क्या चाहिए? मीडियम अलग चाहिए। ठीक है, मीडियम अलग कैसा हो सकता है? हम लोग सबसे जो आइडियल कंडीशन जो पढ़ते हैं, lense पढ़ते हैं दोस्त। ठीक है, अब lense कैसा lense होता है? Lense जो होता है एक कांच का, ग्लास का एक बॉल होता है। ठीक है, अब ऐसे समझें एक लड्डू, अरे भैया छोटा भीम वाला लड्डू, एक लड्डू देख लीजिए, वहां लड्डू खाने वाला होता है, यहां पर जो लड्डू है वो कांच का है, गोल है। ठीक है, तो मान लेते हैं कि हमारा जो लड्डू है कुछ इस टाइप से है। लड्डू हो गया दोस्त, ये लड्डू है हमारा, किसका है? ग्लास का, ग्लास का लड्डू है। ठीक है, चूंकि ये सॉलिड होता है, ठोस होता है, लड्डू तो ठोस होता है ना दोस्त, पूरा सॉलिड होता है, ये भी पूरा सॉलिड है। अब क्या बोलेंगे, इसमें से भी light गुजारेंगे तो कैसा होगा? Light तो बढ़िया से बेंड होगा नहीं दोस्त, ये तो क्योंकि बहुत ज़्यादा मोटा है, light बिल्कुल ही अच्छे तरीके से नहीं होगा। तो अब अच्छे तरीके से होने के लिए करता है हम light इस lense के, इस ग्लास के टुकड़े को, मतलब जो, अ, स्फेयर है, इसको हम एक सर्टेन पैटर्न में काटते हैं। जैसे मान लेते हैं कि हम यहां से ऐसे एक ठो काट लिए, हो सकता है एक ऐसे काट लिए, ये भी हो सकता है। यानी हम लोग यहां पर क्या देख रहे हैं, अगर ये वाला पोर्शन को लें तो ये वाला पोर्शन कुछ हमको ऐसा दिख रहा है। अगर हम सिर्फ ये वाला पोर्शन को लें तो ये वाला पोर्शन कुछ हमको इस तरह का दिख रहा है, कुछ इस तरह का दिख रहा है दोस्त। ये पूरा क्या है? ठोस है, सॉलिड है पूरा। हाँ, तो ए वाला जिसमें दो ठो ऐसे हमारा ये उभरा हुआ सरफेस दिख रहा है, इसको हम लोग बोलते हैं कॉन्वेक्स lense.
इसको क्या बोलते हैं? कॉनकेव लेंस। अब एक चीज आप ये देखिएगा, कॉन्वेक्स लेंस को क्या बोलते हैं हम लोग, क्या बोलते हैं इसको? उत्तल दर्पण। और कॉनकेव को क्या बोलते हैं? अवतल दर्पण। सॉरी दर्पण बोल रहे हैं। देखिए दोस्त, ये लेंस है ना भैया, तो दर्पण कहां से आ गया? हाँ, दर्पण मतलब होता है मिरर, यहां लेंस है, ठीक है। देखिए हम गलती कर देते हैं, आप लोग बोलते नहीं है गलती हो गया, चलिए कोई बात नहीं। उत्तल लेंस यानी कॉन्वेक्स लेंस, अवतल लेंस यानी कॉनकेव लेंस, ठीक है। अब दोनों का कुछ प्रॉपर्टी के बारे में पढ़ेंगे। ये जो एक एक करके दोनों के बारे में पढ़े। अब इसमें कुछ चीज इसका नाम हम लोग जान लेते हैं, जैसे हम लोग, अ, मिरर में पढ़े थे। ये जो इसका डायमीटर होता है ना दोस्त, ये डायमीटर, डायमीटर जैसा जो आपको दिख रहा है, इस टिप से लेकर इस टिप तक, मान लेते हैं ए बी है, ए बी जो है ना, इसको हम लोग अपर्चर बोलते हैं, ठीक है। इसका बीच का जो सबसे सेंटर वाला पार्ट होगा, ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन, इसको सी से इंडिकेट करते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? सेंटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सेंटर या ऑप्टिकल सेंटर, जैसे भी आपको मर्जी आप बोल सकते हैं। ये दोनों का एकदम सेंटर वाला पार्ट होता है, बीच वाला, इस अपर्चर का एकदम बीच वाला पार्ट होता है, ठीक है। और इसमें principal focus, first principal focus और सेकेंड फोकस हम लोग जो काउंट करते हैं, कैसे करते हैं अब आप समझिए, यहां पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा फंडा। जैसे मान लेते हैं ये लेंस है, ठीक है, ए बी एक लेंस है, ये हमारा अपर्चर हो गया, ये हमारा सेंटर हो गया, ये हमारा क्या हो गया? Principal axis. प्रिंसिपल एक्सिस किसको बोलते हैं? वह लाइन जो इस लेंस के सेंटर से होकर गुजरती है। तो आप बोलेंगे सर सेंटर से तो ये भी लाइन गुजरती है तो ये भी हो जाएगा क्या? नहीं, इसको नहीं बोलेंगे। जो लेंस को अगर हम लोग सीधा रखते हैं तो हमारे अर्थ के पैरेलल जो लाइन जाती है इस सेंटर से होकर, इस दोनों के लेंस के बीच से, उसको हम लोग प्रिंसिपल एक्सिस बोलते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग प्रिंसिपल एक्सिस नहीं बोलेंगे दोस्त, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा, ये हमारा प्रिंसिपल एक्सिस नहीं है। अब एक चीज और, प्रिंसिपल एक्सिस जो होता है फोकस से होकर गुजरता है। फोकस और किसको? सेंटर से होकर गुजरने वाली लाइन को हम लोग क्या बोलते हैं? प्रिंसिपल एक्सिस बोलते हैं। तो आप बोलेंगे सर फोकस किधर है? अब देखिए इसमें दो सरफेस है ना, एक ये वाला सरफेस है राइट साइड का और एक लेफ्ट साइड का सरफेस है। अब राइट और लेफ्ट दो सरफेस है, तो जिधर आप ऑब्जेक्ट रखेंगे वो आपका प्रिंसिपल फोकस कहलाएगा।
जिधर आप ऑब्जेक्ट रखेंगे, ऑब्जेक्ट देखिए इसमें तो light इधर से भी जाएगा तो इधर बेंड करेगा, और light इधर से आएगी तो भी इधर बेंड करेगी, मतलब बेंडिंग तो होगा, दोनों साइड में बेंडिंग होगा। बेंडिंग किधर होता है? जिधर ऑब्जेक्ट रखेंगे उसके दूसरे साइड में होगा। अगर हम ऑब्जेक्ट इधर रख रहे हैं, ठीक है, ऑब्जेक्ट हम यहां रख रहे हैं, यहां रख रहे हैं, यहां कहीं भी रख सकते हैं ऑब्जेक्ट को, मतलब इस लेंस से इनफाइनाइट तक के बीच में कहीं भी हम ऑब्जेक्ट रख सकते हैं। ठीक उसी तरह से इस लेंस और इनफाइनाइट के बीच में कहीं पर भी ऑब्जेक्ट रख सकते हैं, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब क्या है, ऑब्जेक्ट हम मान लेते हैं इधर रख रहे हैं, तो light ऐसे जाएगी, इससे टकराएगी, किससे? हमारे लेंस से, और उसके बाद बेंड होगी, बेंड होगी ना भाई। तो बेंड होके जब भी कोई light इधर से जिधर ऑब्जेक्ट रखे हैं इधर से जाएगी, लेंस से स्ट्राइक करेगी, उसके बाद बेंड करेगी, तो बेंड किधर होगी? अदर साइड में होगी, दूसरे साइड में होगी। तो इधर वाले जो फोकस होगा, जिधर ऑब्जेक्ट रखे हैं, उसको हम लोग क्या बोलेंगे दोस्त? प्रिंसिपल फोकस बोलेंगे, ठीक है। और दूसरे साइड को क्या बोल देंगे? सेकेंडरी फोकस। तो इसको इधर वाले साइड को जो प्रिंसिपल फोकस होता है उसको हम लोग एफ वन इंडिकेट करते हैं, और दूसरे साइड जिधर इमेज बनता है उसको हम लोग एफ टू बोलते हैं। क्लियर है? अगर इधर ऑब्जेक्ट रख देंगे तो ये हमारा प्रिंसिपल फोकस हो जाएगा और इधर हमारा सेकेंड फोकस हो जाएगा, ठीक है। खैर नाम अलग-अलग है, मतलब सब बस सेम ही है। एक चीज और समझ लीजिएगा, अगर light जो इधर से क्रॉस कर रही है, इधर से जा रही है पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, अगर दोनों तरफ मीडियम बराबर होगा, ध्यान से सुनिएगा, अगर दोनों तरफ मीडियम बराबर होगा तो ये जो फोकल लेंथ है ना वो सेम होगा, एफ वन और एफ टू दोनों बराबर होगा। इस डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं भैया? एफ वन। इस डिस्टेंस को क्या बोलते हैं भैया? एफ टू। एफ वन और एफ टू बराबर होगा अगर दोनों तरफ का मीडियम सेम होगा। क्लियर है? मीडियम सेम होने पर दोनों बराबर होता है, और मीडियम में डिफर कर देंगे तो ये दोनों का वैल्यू भी बदल जाएगा, ये एकदम ध्यान में रखिएगा। जनरली हम लोग का मीडियम सेम ही होता है। जनरली अगर हम लोग जितना भी हम लोग, अ, सारा जो एक्सपेरिमेंट करेंगे, जितना भी हम लोग इसका इमेजेस फॉर्मेशन देखेंगे, हम लोग दोनों तरफ का मीडियम सेम ही रखते हैं, ठीक है। हम लोग अगर, हम लोग अभी एयर में हैं तो हम लोग एयर की ही बात करेंगे, बीच में एक स्टैंड पर लेंस रख देंगे तो इधर से रे आए चाहे इधर से रे आए, ठीक है, दोनों तरफ तो हवा ही है, तो दोनों मीडियम सेम होगा, यानी एफ वन एफ टू दोनों हमारा बराबर होगा। क्लियर है दोस्त? और इसके साथ क्या होता है, कॉन्केव लेंस में क्या होगा, इसमें आपका मान लेते हैं ये हमारा कॉन्केव लेंस है, ठीक इसी, इसका भी वैसा ही होता है। ये हमारा अपर्चर कहलाता है, प्रिंसिपल एक्सिस गुजरेगा तो सेंटर कहलाता है। और इसमें, इसमें जो हम अब दोनों का, अ, कंपैरिजन करके आपको बताते हैं, इसमें दोनों जो होता है हमारा जो एफ वन और एफ टू होता है, ये दोनों रियल होता है। क्यों? क्योंकि जब light स्ट्राइक करती है तो ये कन्वर्ज होकर एक पॉइंट पे मिलती है, तो इस प्रक्रिया को इसको क्या बोलते हैं, कन्वर्जिंग ऑफ light बोलते हैं। इसलिए कॉन्वेक्स लेंस को कन्वर्जिंग लेंस भी बोलते हैं। आपका क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि हम लोग कॉन्वेक्स लेंस को कन्वर्जिंग लेंस क्यों बोलते हैं, तो आपको क्या आंसर देना होता है, क्योंकि आपका ये दो नंबर का क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि इसको आपको, और कॉम्पिटिटिव लेवल में इस तरह क्वेश्चन आता है कि कन्वर्जिंग लेंस किसको बोलते हैं, तो आपको बताना पड़ेगा कॉन्वेक्स लेंस को कन्वर्जिंग लेंस बोला जाता है। या फिर आपसे पूछा जाता है what do you mean by converging, तो आपको बताना पड़ता है कन्वर्जिंग मतलब क्या होता है, जब कोई light प्रिंसिपल एक्सिस से के पैरेलल जाती है and it converges and meet at one point, that one point is what, that one point is F two और इधर एफ वन, अगर इधर से light लें चाहे इधर से light लें, ठीक है, आप उसके हिसाब से बताइएगा। जब एक पॉइंट पर आकर मिलती है तो जो बेंडिंग ऑफ light और एक पॉइंट पर आकर मिलना, this process is known as conversion, ठीक है, इसको कन्वर्जिंग लेंस बोलते हैं। In the same fashion in concave lens what do you call, यहां पर इसको डाइवर्जेंट बोलते हैं, तो इसको डाइवर्जिंग लेंस बोलते हैं। डाइवर्ज करने का मतलब क्या, फैला देना, कन्वर्ज मतलब एक जगह लाके मिला देना, ठीक है। देखिए ये एक जगह आके मिल रहा है, कन्वर्ज कर रहा है। अरे यहां पर light अगर ऐसे जाए तो यहां से इधर बेंड करती है, ऐसे जाए यहां से इधर बेंड करती है, इसको अगर लेके पीछे मिलाएंगे तो समथिंग लाइक दिस, ये ऐसा बनेगा आपका, इस पॉइंट पे आके मिलेगा, एफ वन हो गया। फिर वैसे ही light अगर आएगी, ये प्रिंसिपल फोकस है, ऐसे ऐसे आएगी तो क्या होगा, ये ऐसे चली जाएगी, ऐसे चली जाएगी, लेकिन इसको अगर ऐसे मिला दें तो ये हमारा एफ टू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ एफ वन हो गया, यहाँ पर एफ टू हो गया, ये आपको ध्यान देना है दोस्त, ठीक है। देख रहे हैं, अगर light को पैरेलल जाना है प्रिंसिपल एक्सिस के तो ये डाइवर्ज करेगी, फैलती हुई नजर आएगी। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल देते हैं, आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा। एक टॉर्च ले लीजिए, ठीक है, और एक, अ, कॉन्केव लेंस ले लीजिए, ठीक है। क्या करना है देखिए हम आपको बताते हैं। जैसे एक टॉर्च ले लेंगे यहां से, मान लेते हैं टॉर्च है ये, देखिएगा समझने की कोशिश कीजिएगा, हम ट्राई कर रहे हैं आपको समझाने का। ये टॉर्च है मेरा, ठीक है, ये स्विच हो गया, ये टॉर्च हो गया, ठीक है। अब ये टॉर्च है, ये टॉर्च को इसके सामने में एक हम लोग लेंस रख देते हैं। कौन सा लेंस? कॉनकेव लेंस रख देंगे। मान लेते हैं ये मेरा स्टैंड है, इसके ऊपर ऐसे करके एक ये स्टैंड है, ठीक है, इसके ऊपर हमने एक लेंस रख दिए ऐसे। कौन सा लेंस है? कौन सा लेंस है दोस्त? कॉनकेव लेंस। तो यहाँ से जब light निकलेगी ना, पता है क्या होगा? light पूरा ऐसे फैल के निकलेगी, ऐसे पूरा light फैलेगी, ऐसे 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 ऐसे, पूरी light फैल जाएगी। टॉर्च यहां जलाएंगे तो light पूरी से फैल के जाएगी, ठीक है। तो इसका फोकस कैसे समझेंगे? अगर पूरे light को पीछे की ओर मिलाएं तो ये पता है ऐसे आएगी और ऐसे आएगी। जो बल्ब है ना, ये जो बल्ब है जहां पर ये टॉर्च का जो बल्ब रखा हुआ है ना, यही आपका फोकस हो जाएगा दोस्त। क्यों? मिला के देखिए, आपका इस पॉइंट पे मिलता हुआ नजर आएगा। जैसे देखिए अब यहां से जा रहा है, ये वाला एग्जाम्पल देखिए, इसका देखिए, आपको यहां पर गंदा दिख रहा होगा, थोड़ा इसको साफ करते हैं, बाकी को इरेज करते हैं, आपको क्लियर समझ में आएगा। देखिएगा, मिलाइए दोनों फोटो को, एकदम देखिए सेम दिखेगा आपको। यहां पर दोनों फोटो को अगर आप मिलाएं तो आपको बिल्कुल सेम दिखेगा। देखिए light ऐसे जा रही है और यहां से light डाइवर्ज कर रही है, light जा रही है, light डाइवर्ज कर रही है। अगर आप इसको पीछे की ओर लें तो आपका ये प्रिंसिपल फो-, फोकस दिखता है, आपका एफ वन दिखता है। इसी को पीछे करेंगे तो जहां पर इस टॉर्च का जो, अ, light है ना, बल्ब है ना, वो आपको फोकस बन जाएगा दोस्त। तो light यहां से निकलती हुई दिखती है आपको। कैसा लगेगा दूर से देखने वाले आदमी को? जो आदमी ऐसे सामने होके देखेगा, ऐसे सामने होके देखेगा इस फोटो को, तो बाकी को हटा दीजिए, इस बाकी को इसको हटा दीजिए, देखिए क्या लग रहा है। लग क्या रहा है? light एकदम यहां से निकल रही है, इस पॉइंट सोर्स से light निकल रही है, ऐसा लगेगा देखने में दूर से आदमी को लगेगा एकदम ऐसे light निकल रही है, वी शेप में light निकल रहा है। light ऐसे दिखेगा आपको निकलता हुआ, ऐसे। इसी में light पूरा जैसे जैसे है, light पूरा ऐसे निकलता हुआ दिखेगा, ऐसे ऐसे, पता है इस पॉइंट सोर्स से निकल, लगता हुआ दिखेगा। आप कभी घर में भी ट्राई कर सकते हैं, करिएगा तो बिल्कुल आपको ऐसा ही दिखेगा। एक दूर से देखेंगे तो आपको बिल्कुल वैसा ही फील होगा। और खास करके अंधेरे में, घर में अंधेरा कर लीजिए, एक टॉर्च जलाइए, सामने में, अ, कॉनकेव, अ, लेंस रख दीजिए और उसके बाद देखिए उसका मजा, आपको लगेगा कि किस पॉइंट सोर्स से light दिख रही है निकलती हुई, डाइवर्ज करती हुई दिखेगी आपको। ये आप घर में भी कर सकते हैं, ठीक है। ये है। अब हम लोग क्या सीखेंगे दोस्त? Image formation, ठीक है। Image formation, इमेज कैसे फॉर्म करता है, जैसे हम लोग मिरर में पढ़े थे ना Image formation, बिल्कुल वैसे ही हम लोग यहां भी Image formation पढ़ेंगे। Image formation के लिए हम लोग क्या चाहिए दोस्त, किस किस कंडीशन में हम लोग करते हैं, कैसे करते हैं, आपको याद होगा, हम लोग मिरर में भी पढ़े थे, सेम चीज यहां भी पढ़ेंगे। तो Image formation के लिए हम लोग को सबसे पहले क्या जानना है, Image formation के लिए जैसे हम लोग वहाँ पर दो रे लेते थे, यहाँ पर भी दो रे लेंगे दोस्त। क्यों दो रे लेंगे? दो रे लेने के बाद हम लोग को ये समझ में आता है कि दोनों रे आफ्टर कन्वर्जन और डाइवर्जन, कन्वर्ज करके या डाइवर्ज करके किसी एक पॉइंट पे रियल में मिलेगी या मिलती हुई लगेगी, एपियर्स टू मीट, और रियली में ये मीट करेगी। जब रियली में मीट करेगी तो वहाँ पर क्या बन जाएगा? रियल इमेज बनेगा दोस्त। और जहाँ पर एपियर टू मीट या मिलती हुई लगेगी तो वो क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? वर्चुअल इमेज दोस्त। अगर सीधे सीधे मिल गई तो रियल इमेज, नहीं मिली हमको पीछे की ओर बढ़ा के मिलाना पड़ा तो वर्चुअल इमेज। क्लियर है दोस्त? इसलिए हम लोग दो रे लेते हैं। लेंगे तो वही वाला जवाब है दोस्त, जब बहुत सारा रे ले लेंगे, क्योंकि तो बीम ऑफ light निकलती है, बहुत सारा रे निकलती है, उतना सारा light को मिलाएँगे तो हौच पौच हो जाएगा, हमको क्लैरिटी नहीं होगी हमारे पिक्चर में और समझने में, क्लैरिटी नहीं होगी तो हमको बहुत दिक्कत होगा समझने में। तो क्या करेंगे हम लोग, सिर्फ दो ही रे लेंगे ताकि सो that इसको हम लोग कट करवा पाए। ठीक है, चलिए अब हम लोग इसका Image formation देखते हैं। तो शुरू करते हैं दोस्त, किसमें पढ़ेंगे हम लोग? सबसे पहले कॉन्वेक्स lense में पढ़ेंगे। कॉन्वेक्स lense में पढ़ेंगे कैसे Image formation होता है। चलिए यहाँ पर हम लोग पहले देखते हैं, एक lense लेते हैं, पहले चीजों को समझ लें जैसे हम लोग उसमें पढ़े थे, अगर आपको याद होगा तो। कॉन्वेक्स lense लिए दोस्त, ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा अपर्चर हो गया। lense को हम ए बी मान लें, नहीं ए बी नहीं मानते दोस्त, एम एन मान लेते हैं दोस्त, ठीक है, एम एन मान लेते हैं, अच्छा लगेगा। ए बी ए बी हम लोग ऑब्जेक्ट रखेंगे, ठीक है। ये हमारा सी हो गया। अब इसमें एक चीज और ध्यान देना है कि सी से गुजरने वाली कोई भी लाइन, सी से गुजरने वाली कोई भी लाइन बेंड नहीं करेगी, ये डायरेक्टली आएगी और क्रॉस कर जाएगी, इसको पार कर जाएगी विदाउट एनी बेंडिंग। कोई बेंडिंग नहीं होगा, कोई Refraction नहीं होगा, कोई कन्वर्जन कुछ भी नहीं होगा, एकदम स्ट्रेट लाइन आएगी पार करेगी इसके साथ। क्लियर है? जैसे हम लोग वहाँ भी पढ़े थे, सी से गुजरने वाली सारी लाइनें क्या होती थी, परपेंडिकुलर टू द मिरर होती थी। जैसे हमारा रेडियस होता था, अगर आपको याद होगा तो, वैसे हम डाल देंगे आपका आईबॉल में, उसको देख लीजिएगा। चलिए ये मान लेते हैं हमारा एफ वन है, ये हम मान लेते हैं ये हमारा एफ टू है, ये मान लेते हैं टू एफ वन है, इसको मान लेते हैं टू एफ टू है, ठीक है। चलो ठीक है। अब फिर पोजीशन आपको याद होगा, हम लोग दोस्त रटना नहीं है, हम लोग को समझ लेंगे, काम आ जाएगा, हमेशा वैसे ही काम करेंगे, ठीक है, मजा आना चाहिए अपने को पढ़ने में। फिर वैसे करेंगे दोस्त, एफ वन को क्या मान लेते हैं, वन माने, चलो यहाँ से वन मानते हैं, ये वन है पोजीशन को, पोजीशन वन, हाँ, एफ वन और टू एफ टू के बीच, एफ वन के बीच में पोजीशन टू, टू एफ टू को थ्री, टू एफ टू और इनफाइनाइट के बीच में फोर, और इनफाइनाइट पे क्या मान लें, फाइव। क्लियर है दोस्त, क्लियर है ना, समझ में आ रहा ना? अगर एफ वन है, एफ वन पे वन मानते हैं, एफ वन और टू एफ वन के बीच में टू मान लेते हैं, टू एफ टू और इनफाइनाइट के बीच में फोर मान लेते हैं, और इनफाइनाइट पे पांच मान लेते हैं, फाइव। पोजीशन, हमारा काम क्या है दोस्त, पोजीशन को समझना। यहां पर हो गया ना, उसी तरह से अब इधर भी कर लें, कोई दिक्कत? ठीक है दोस्त। अब इधर में उल्टा मान लेते हैं, ठीक है। जो यहां पर एफ टू है इसको क्या मान लें, फाइव, इन दोनों के बीच में फोर, इसको थ्री, इसको और इनफाइनाइट के बीच में मान लेंगे फोर, इनफाइनाइट पे मान लेंगे फाइव। ठीक है दोस्त, एकदम पोजीशन ऐसे ही याद रखिएगा, पांच चार तीन दो एक, ठीक है, पांच चार तीन दो, सॉरी यहां एक लिखना है ना भाई, देखिए गलती कर दी है, बोलना चाहिए कि हम सर वहां पर पांच की जगह एक लिख दिए हैं। पांच चार तीन दो एक, पांच चार तीन दो एक। अब इसमें क्या है, एक हम एफ वन से पकड़े हैं, इसमें हम पांच से पकड़े हैं, पांच चार तीन दो एक उधर में, इधर में एक दो तीन चार पांच इधर में, ताकि हमको मजा आता है बोलने में दोस्त, बहुत मजा आता है। इस खाली पोजीशन को ध्यान में रखिएगा। अब इमेज कैसे बनेगा ध्यान देना है, ठीक है। ध्यान कैसे देंगे, जैसे हम लोग मिरर में पढ़े थे दोस्त, बिल्कुल वैसे ही पढ़ना है यहां पे। जैसे एक दो तीन चार पांच, पांच चार तीन दो एक, एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड है। ऊपर में ऑब्जेक्ट लिख दीजिए और नीचे में भैया इमेज लिख दीजिए। ये हो गया बॉक्स, और इसको आप ध्यान में रख लीजिए, बस बन गया। कुछ नहीं करना है भैया, बस क्लियर है। एक दो तीन चार पांच, पांच चार तीन दो एक, ऐसे हम लोग मिरर में पढ़े थे, वैसे हम लोग यहां पर कॉन्वेक्स lense में भी पढ़ रहे हैं भैया। अब क्या है, अब आप बोलेंगे भैया आप बताइए जरा कैसे कैसे बना, तो देखिए कैसे कैसे बना। अगर आप एफ वन पे रखते हैं ऑब्जेक्ट को, एफ वन यानी फोकस पे रखते हैं, तो कहां पर बनेगा, पांच में। नंबरिंग गलती कर दी है क्या हो, नंबरिंग को दोस्त थोड़ा सुधारना पड़ेगा ना, या नंबरिंग को थोड़ा सुधार दिया जाए, ठीक है। हाँ, वन पे रखते हैं तो कहां बनेगा, इनफाइनाइट पे दोस्त, पांच पे बनेगा। अब एक चीज आप समझिए कि आखिर पांच पे क्यों बन रहा है।
टू पे रख रहे हैं तो चार पे बन रहा है, तीन पे रख रहे हैं तो तीन पे बन रहा है, चार पे रख रहे हैं तो दो पे बन रहा है, पाँच पे रख रहे हैं तो एक पे बन रहा है। देखिए एक चीज, ये हमारा ट्रांसपेरेंट मीडियम है ना, मिरर में क्या हो रहा था, इधर में रिफ्लेक्टिंग सरफेस नहीं था ना, रिफ्लेक्टिंग अंदर की तरफ था, इधर में पॉलिश्ड था, और यहां पर क्या है, ये एक तरह से ट्रांसपेरेंट बोलें या इसको ट्रांसलूसेंट भी बोल सकते हैं, दोनों तरह का मीडियम काम करता है, क्योंकि जब ऑब्जेक्ट में चिपका देंगे तो उस चीज को आप देख सकते हैं, जब दूर कर देंगे तो हैजी हो जाता है, उसमें क्लैरिटी कम हो जाती है। तो क्या हो जाता है ये, अगर ऑब्जेक्ट को एफ वन पे रखें तो इमेज कहां बनता है, इनफाइनाइट पे। देखिए एक पे रखेंगे तो इनफाइनाइट पे, दो टू एफ टू और इनफाइनाइट के बीच में। जब तीन पे रखते हैं, मतलब टू एफ वन पे रखते हैं तो ये कहां पर बनता है, टू एफ टू पे। अब टू एफ वन और इनफाइनाइट के बीच यानी चार पे रखते हैं तो कहां बन जाएगा, दो पे, यानी कि एफ टू और टू एफ टू के बीच में। और जब हम इनफाइनाइट पे रखेंगे दोस्त तो कहां पर बन जाएगा, एफ टू पे बन जाएगा। क्लियर है, कोई डाउट है? अब एक एक करके सारा इमेज हम फटाफट हम लोग बना लेते हैं दोस्त, ठीक है, आपको पूरा क्लियर में आ जाएगा। सारा इमेज को जल्दी जल्दी बना लिया जाए। जैसे मान लेते हैं एफ वन है और यहाँ टू एफ वन है, यहाँ अगर एफ टू है और यहाँ टू एफ टू है, ठीक है। जब हम यहाँ ऑब्जेक्ट रखते हैं दोस्त तो यहाँ से क्या क्या होता है, जब light अगर एफ वन, एफ वन पे रखे हैं तो कहाँ पर बन रहा है, फाइव पे बन रहा है। ध्यान दे रहे हैं कैसे बन रहा होगा, कोशिश कीजिए, सोचिए कैसे हम लोग बनाए थे। एक बार आप सोच के देखिए, मिरर वाला मिरर वाला आपको इमेज याद होगा, ध्यान से देखिए कैसे बना होगा। light अगर एफ वन से हम गुजारेंगे, हम थोड़ा देर के लिए छोड़ दे रहे हैं, बताइए इसको कैसे बनाएंगे। अगर light वहां पर एफ वन से गुजरेगा तो कैसे बनेगा, जल्दी जल्दी बताइए, जल्दी। चलिए हम ही बताते हैं। light अगर एफ वन से होकर गुजरे, अगर हम एफ वन पे रखते हैं ऑब्जेक्ट को, तो यहां से ऑब्जेक्ट क्या होगी, क्योंकि पहला light है तो हमेशा एफ टू से होकर, एफ वन से ही, सॉरी एफ टू से होकर ही गुजरेगा, दूसरी तरफ एफ टू है तो क्लियर है? पहला light तो सेम ऐसे ही गुजरना है। कोई भी light जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाएगी वो lense से स्ट्राइक करने के बाद F2 से ही गुजरेगी, ये तो हम लोग को पता है। और दूसरा light को हम लोग कहाँ से लेते हैं? सेंटर से इसको हम लोग गुजारते हैं दोस्त। अगर ए बी है ऑब्जेक्ट तो ये क्या बन गया? इनफाइनाइट पे। पहला F1 पे रखे तो कहाँ पर बना? इनफाइनाइट पे। क्लियर है दोस्त? कैसा बनेगा? इससे बहुत बड़ा बनेगा दोस्त, बहुत बड़ा बनेगा। याद होगा कैसे बनता है? बहुत बड़ा, बड़ा, बराबर, क्या बनेगा दोस्त? बहुत बड़ा, बड़ा, बराबर, ये छोटा, यहां बनेगा बहुत छोटा। यही बनता है ना। Highly diminished, diminished, equal size का क्या लिखते हैं इसको? इक्वल साइज। इसको क्या लिखते हैं? डिमिनिस्ड। इसको लिखते हैं हाईली डिमिनिस्ड। इसको क्या लिखते हैं? लार्ज। इसको लिखते हैं वेरी लार्ज। सब बनेगा इमेज दोस्त, कैसा बनेगा? रियल बनेगा। और चूंकि रियल इमेज है तो कैसा बनेगा? कैसा बनेगा? रियल इमेज कैसा बनता है? उल्टा बनेगा दोस्त, ठीक है, इन्वर्टेड इमेज बनेगा। कैसा बनेगा? इन्वर्टेड। इन्वर्टेड माने उल्टा। क्लियर है? ये आपको बस ध्यान में रखना है। बहुत बड़ा, बड़ा, बराबर, छोटा, बहुत छोटा, सब उल्टा बनेगा क्योंकि सब virtual image, sorry real image है, सब रियल इमेज है तो उल्टा बनेगा, इन्वर्टेड बनेगा और साइज इसका ऐसे ही बनेगा। क्लियर है दोस्त? चलिए ठीक है। दूसरा अगर हम लोग देखें कौन सा है, अब हम लोग टू पे रखते हैं इसको, एफ वन, एफ टू, यहाँ है टू एफ वन, अगर ये आपका टू एफ टू है तो अब अगर हम लोग यहाँ ऑब्जेक्ट रखें, ए बी है ऑब्जेक्ट मेरा, तो सबसे पहले यहाँ से स्ट्राइक होने के बाद एफ टू से गुजरेगा। ये तो पहला चीज़ तो फिक्स हो जाता है दोस्त, हमेशा याद रखिएगा। और दूसरा जब ये सी से गुजरेगा तो समवेयर यहाँ पर आके कट करेगा, ठीक है। ये क्या हो जाएगा? ए डैश बी डैश। दिख रहा है आपको? टू एफ टू पर रखे तो कहाँ पर बना है?
टू एफ टू और इन्फिनाइट के बीच में। ये कौन सा पोजीशन देखिए, चार नंबर पोजीशन है, मिल गया। दो का यहाँ पर ऑब्जेक्ट का पोजीशन है, यहाँ चार का पोजीशन है, दो और चार। देखिए बड़ा बना ना, लार्ज, देखिए लार्ज है, क्लियर। तीसरा क्या देख लेते हैं, ये फर्स्ट पोजीशन था, ये सेकेंड पोजीशन है, थर्ड पोजीशन देखिए, थर्ड पोजीशन में क्या होगा, फिर वैसे ही देखेंगे, यहाँ हो जाएगा मेरा एफ वन, ये हो जाएगा टू एफ टू, यहाँ सॉरी बार बार एफ टू लिख देते हैं दोस्त, एफ टू, यहाँ हो जाएगा टू एफ टू। ऑब्जेक्ट यहाँ रखेंगे, दिख रहा है आपको, ए बी है, ए डैश बी डैश, कहाँ पर रखा, यहाँ पर हम लोग रखे टू एफ टू, यानी तीन का पोजीशन था, तीन पे ही बना, दिख रहा है। चौथा पोजीशन देखिए, सा-, साइज भी सेम है, इक्वल साइज है। फोर्थ पोजीशन क्या है दोस्त, फोर्थ पोजीशन देखिए कहाँ पर हम लोग रखे हैं फोर्थ पोजीशन, अच्छा यहाँ पर, ये हो जाएगा एफ वन, ये हो जाएगा टू एफ वन, ये हो जाएगा मेरा एफ टू, ये हो जाएगा मेरा टू एफ टू। अगला ऑब्जेक्ट कहाँ रखना है भैया, रखना है एक दो तीन हो गया ना, अब ये चार पे रखना है, चार पे रखेंगे कहाँ पर, यहाँ, यानी कि यहाँ पे रखेंगे, ठीक है। तो पहला तो आएगा ऐसे स्ट्राइक करेगा, एफ वन पे ट्राई करेगा, ठीक है, ए बी। दूसरा कहाँ बनेगा, फिर से वैसे ही सेंटर से गुजारेंगे इसको, ठीक है। light को आप लोग स्केल से मिलाइएगा, एकदम सही बनेगा, ठीक है। स्केल से मिलाइएगा सही से मिलेगा, इसे टेढ़ा नहीं मिलाइएगा, एकदम बिल्कुल सही मिलता है, ठीक है। ऐसे आएगा light. ये आपका पोजीशन कौन सा था, चार पोजीशन था, यहाँ पर आपका दो जगह था, ए डैश बी डैश, दिख रहा है आपको, बन गया। एक कौन सा बचा है, पांच नंबर, इसको भी बना दिया जाए, ऊपर में बना देते हैं दोस्त यहीं पे। अगर पांच पे रखेंगे यानी कि इनफाइनाइट पे रखते हैं, ये एफ टू है, ये हो गया टू एफ टू, तो कैसे बनेगा दोस्त, अगर हम लोग यहां पे रखेंगे यानी कि इनफाइनाइट चाहिए ना हम लोग को, मान लेते हैं इनफाइनाइट से अगर कोई भी light आएगी तो ये इस तरह से आएगी कि ये यहीं पर मिलती हुई नजर आएगी अपने को। इसको अगर ऐसे बनाएं, एकदम छोटा सा इमेज बनेगा दोस्त यहाँ पे, ये ऑलमोस्ट पैरेलल टू लगेगा जैसे कि हम इसको पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आया है, ये ऐसा बनता हुआ नजर आएगा, एकदम लगेगा कि पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आ रहा है, ऐसे आएगा। और ये जब यहाँ से ऑप्टिकल सेंटर से गुजरेगा तो आपको एकदम छोटा सा हाईली डिमिनिश्ड, बहुत छोटा सा, एफ टू के ऊपर कैसा बनेगा, हाईली डिमिनिश्ड, बहुत छोटा सा इमेज बनेगा, एकदम छोटा सा यहां पर इमेज बनेगा आपको, एकदम उल्टा, बहुत छोटा इमेज बनेगा दोस्त। यहाँ पे आप इसका एग्जाम्पल देख सकते हैं, याद होगा हम लोग, अ, अ, पामिस्ट लोग जो हस्त रेखा जो देखते हैं वो लोग हाथ में जस ऐसे करके देखते हैं ना, उनका आप lense लेकर कभी आप कागज जलाए हैं, कागज जला के देखिएगा, बिल्कुल ऐसे ही होता है, ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही हम लोग करते थे, ऐसे करके कागज जलाते थे, कागज जला के कागज जल जाता है दोस्त, अगर आप देखेंगे तो कागज जल जाएगा इस lense से, ठीक है। इस तरह से सारा इमेज हमारा बनता है। एक लास्ट बनता है दोस्त जो हम लोग याद होगा, हम लोग सीखे थे छः नंबर पोजीशन, बिल्कुल वैसे ही छः नंबर भी बनता है दोस्त। यहाँ पर छः नंबर बना देते हैं आपका, छः नंबर देख लीजिए। छः नंबर का मतलब क्या होता था, मतलब यहाँ पे, यहाँ पे रखने पे क्या होता था, यानी कि सी और एफ वन के बीच में छः नंबर पोजीशन था। ये आएगा ऐसे, यहाँ से गुजरेगा ऐसे, यहाँ से गुजरेगा दोस्त ऐसे, तो ये दोनों लाइनें इतनी गैप है कि ये दोनों आपस में कभी मिल ही नहीं सकती। तो क्या करते हैं इसको हम लोग पीछे की ओर बढ़ाते हैं, कुछ यहाँ पर आके मिलता है। यहाँ ए बी है, यहाँ है ए डैश बी डैश, यानी एक पोजीशन बचा छः। ऑब्जेक्ट को कहाँ रखे, ये पोजीशन कहाँ पर है, छः पोजीशन है। इसको रखते हैं हम छः पोजीशन नंबर छः रखते हैं, तो छः का इमेज सबसे अलग बनता है। छः का कहाँ बनता है, ये सबसे पहले तो वर्चुअल बन गया, ये क्या बनेगा? लार्ज। वर्चुअल है तो लार्ज बनेगा और सेम साइड बनेगा, सेम साइड किधर? जिधर ऑब्जेक्ट है उधर ही बनेगा। यानी हम देख रहे हैं यहां से इधर रखेंगे तो हमको ये बड़ा दिखेगा। ऐसे ही ना होता है जब हम लोग lense लिए रहते हैं और हाथ को हस्तरेखा विशेषज्ञ देखते हैं तो lense को यहां ला के रखते हैं तो दिखता है क्या उनको? बड़ा बड़ा दिखता है। एकदम ऐसे करके देखते हैं तो क्या देखते हैं, हाथ भी इधर ही रहता है, इमेज भी इधर ही बन जाता है। यानी ऐसे करके आप देखते हैं ना दोस्त, बड़ा करके दिखाते हैं तो ये बड़ा करके दिखता है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा सारा इमेज बनता है दोस्त, ठीक है। अब हम लोग इसमें क्या देखेंगे, Sign convention देखेंगे दोस्त अगले वीडियो में, और क्या देखेंगे, कुछ प्रॉब्लम्स को देखेंगे, Sign convention, कुछ प्रॉब्लम्स को देखेंगे दोस्त, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। इसको ध्यान से पढ़िएगा, नोट्स बना लीजिएगा और आगे पीछे करके कहीं दिक्कत हो तो दोबारा देख लीजिएगा, पूरा फंडा क्लियर हो जाएगा दोस्त। मिलते हैं अगले वीडियो में Sign convention और प्रॉब्लम के साथ। Thank you दोस्त।